नमस्कार जी, कैसे हैं आप दोस्तों? तेईस तारीख गुरुवार को हरियाली तीज आने वाली है और हम सब स्त्रियाँ चाहती हैं कि हमारा पति का सुहाग जो है वो अमर रहे। हरियाली तीज के दिन स्त्रियाँ सुबह घर के काम काम और स्नान करने के बाद स्त्रियाँ सोलह श्रृंगार करके निर्जला व्रत रखती हैं। इसके बाद माँ पार्वती और भगवान शिव की उपासना करती हैं। विवाहित स्त्रियाँ अपने पति की दीर्घायु के लिए उपवास रखती हैं। इस खास त्योहार पर सोलह श्रृंगार में हर श्रृंगार का विशेष महत्व होता है। आइए जानते हैं। बिंदी, माथे पर बिंदी लगाने से व्यक्तित्व प्रभावशाली होता है। मस्तक के बीच के स्थान पर बिंदी लगाने से तीसरा नेत्र जागृत होता है। बिंदी लगाने का मनोवैज्ञानिक असर होता है और इससे स्त्रियों के आत्मविश्वास और आत्मबल में वृद्धि होती है। साथ ही साथ मस्तिष्क भी शांत रहता है और सुकून का अनुभव होता है। बालों में गजरा फूल, बालों को महिलाओं का गहना कहा जाता है। बालों को गजरे व फूलों से सजाने पर उनकी खुशबू से मन की सेहत पर अच्छा असर होता है और सुगंध से मन तरंगित व खुश रहता है। तो दोस्तों, हरियाली तीज आ रही है तो आप हमेशा हर चीज़ पहनिए। गले में हार या मंगल सूत्र इस दिन अपने पति से ज़रूर बोलिए, मंगल सूत्र ज़रूर खरीद के दें आपको। मंगल सूत्र व इनके मोतियों से होकर निकलने वाली वायु स्त्रियों के ह्यूमन सिस्टम को स्ट्रांग करती है। आयुर्वेद के अनुसार गले में स्वर्ण धातु धारण करने से छाती और हृदय स्वस्थ रहते हैं। इसके अलावा इसमें मौजूद काले मोती महिलाओं को बुरी नज़र से बचाते हैं। तो कितना इम्पोर्टेंट है ये, बहुत ज़रूरी है मंगलसूत्र पहनना। सिंदूर, शरीर रचना विज्ञान के अनुसार जिस स्थान पर सिंदूर सजाया जाता है वह ब्रह्मरंध्र और अहिम नामक मर्म स्थल के ठीक ऊपर होता है, जो अत्यंत कोमल होता है। यहाँ सिंदूर लगाने से इस स्थान की सुरक्षा होती है। इसके अलावा सिंदूर में कुछ ऐसे धातु होते हैं जो चेहरे पर झुर्रियों के असर को बहुत ही कम करते हैं और स्त्रियों के शरीर में विद्युतीय उत्तेजना नियंत्रित करती है कि महिलाएँ भाग भाग कर घर का सारा काम करती हैं। बस क्या चाहिए उन्हें? पति का प्यार चाहिए। मांग टीका सिर के बीचों बीच पहना जाने वाला मांग टीका महिलाओं की सुंदरता बढ़ाने के अलावा मस्तिष्क संबंधी क्रियाएँ संतुलित और नियमित रखता है। कान में झुमके व बाली। कान छिदवाने से आँखों की रोशनी दोस्तों बहुत बढ़ती है। दरअसल कान के निचले हिस्से में एक पॉइंट होता है जिसके पास से आँखों की नसें गुजरती हैं। जब कान के इस पॉइंट को छिदवाकर इसमें बाली पहनते हैं तो इससे आँखों की रोशनी तेज होने में हेल्प मिलती है। चूड़ियाँ व ब्रेसलेट। महिलाओं की चूड़ियाँ जब हाथों में खनकती हैं तो इससे शरीर में रक्त प्रवाह बेहतर होता है। साथ ही साथ ये महिलाओं के शरीर में हार्मोन्स संतुलित रखने में सहायक होती हैं। कमरबंद, इसे पहनने से महिलाओं में हर्निया की आशंका कम होती है। बाजूबंद, इसे बाजुओं में पहनने से बाहें स्थित केंद्रों पर दबाव पड़ता है, जो महिलाओं को लंबे समय तक सुंदर और हसीन बनाए रखता है। पायल पायल पैरों से निकलने वाली शारीरिक विद्युत ऊर्जा को शरीर में संरक्षित रखती है। महिलाओं के पेट और निचले अंगों में बसा फैट बढ़ने की गति को रोकती है। साथ ही साथ चांदी की पायल पैरों से घर्षण करके पैरों की हड्डियाँ स्ट्रांग बनाती हैं। नथनी, जिस जगह नथ पहनी जाती है उस जगह एक तरह का एक्यूप्रेशर पॉइंट होता है, जो प्रसव पीड़ा के दौरान होने वाले दर्द को कम करता है। अंगूठी, उंगलियों में अंगूठी पहनने से आलस और सुस्ती में कमी आती है। मेहंदी मेहंदी हथेलियों को सुंदर बनाने के साथ साथ शरीर को ठंडा। नमस्कार जी, कैसे?